रहे थे प्रतिवर्ष ये कथाएं होती हैं और आप सब बर्षवर इंतजार भी करते हो कि यग होगा तो यग में सत्संग अवस्थ सुनने को मिलेगा संगति करन देव पूजन दानेशु यग में देवता का पूजन अन्वारी तो है ही लेकिन सत्संग होना भी अन्वारी है सत्संग के साथ साथ दान करना भी अन्वारी है यग में सत्संग अन्वारी क्यों है आप यग में आते हैं तो यग में जब आप आते हैं तो यग का दर्शन होता है परिक्रमा करते हैं आप लेकिन यग की महिमा कौन बताएगा यग की महिमा तो वही बताएगा जो यग के बारे में जानता है जो यग के बारे में जानता है वो यग की महिमा बताता है यग की महिमा संथ बताते हैं क्योंकि संथ यग करते हैं लेकिन कभी कभी ऐसी कंडिशन आ जाती है कि यग में व्यवधान हो जाता है कभी कभी प्रकृती के द्वारा भी व्यवधान हो जाता है जैसे बहुत तेज हवा पानी आ जाए तो लगता है कि बहुत ब्यवधान हो गया कहीं कहीं तो घास्ट उसके मंडब बनते हैं तो उड़ जाते हैं अभी भिंड जिले में एक बहुत बड़ा एक गोचल रहा था जिसमें लगभग पानसो से भी अधिक विद्वान आये थे था तो एक सो आठ कुंडी है लेकिन उसमें पानसो विद्वान दुर्गा पाट कर रहे थे दुर्गा सफसती का पाट चल रहा था क्यों साच्तर जी कितने पंडित थे पानसो से पानसो से कुछ अधिक ही थे लेकिन एक दिन इतना तेज पानी आया इतना तेज हवा का प्रवाय हुआ कि यगमंडप प्रभावित हो गया लेकिन पूर्णा होती के बाद तो इतना प्रभावित हुआ यगमंडप कि यग मंडप ही गिर गिर गया लेकिन पूर्णा होती हो गई थी तो प्यारे प्रकृती के द्वारा भी कभी कभी परेशानी पैदा हो जाती है कभी कभी समाज के द्वारा परेशानी पैदा हो जाती है कभी कभी धन के अभाव में परेशानी पैदा हो जाती है परेशानियां कभी न कभी आ जाती हैं लेकिन याद रखना यग सब की परेशानी दूर करता है जिसके जीवन में परेशानी है वो यग की सरण में आ जाए तो यग भगवान उसकी परेशानी दूर कर देते हमारे आपके जीवन में हुमात्मक यग कभी-कभी होता है ग्यानात्मक यग भी कभी-कभी होता है लेकिन प्यारे हुमात्मक यग के लिए हमें 33 करूद देवताओं को आमंत्रत करना पड़ता है लेकिन ज्यान यग के लिए किसी संत को आमंतृत करना पड़ता है अत्वा दो-चार संत भी आ जाते हैं लेकिन मुख रूप से किसी एक विसे संत को आमंतृत करना पड़ता है संत के दर्शन से, संत की बानी से संत के परसन से पाप नश्ट हो जाते हैं तुलसी दाष्जी के मत से सादू नाम दर्शनम पुन्यम ये तो सास्त कहता ही है कि संत के दर्शन से पुन्न प्राप्त होते ही लेकिन तुलसी दाष्जी क्या कहते हैं कि संत के दर्सन से पुन्न तो प्राप्त होते ही हैं लेकिन पाप अनन्त जन्मों के पाप नश्ट होते हैं कब होते हैं पाप नश्ट जव द्रवही दीन दयालू राघव तब साधू संगत पाईये जैही दरस परस समागमादिक पाप रासन साईये जो पापों की रास रासमानी धेर पता नहीं कितने जन्मों के पाप इकठे होते रहते हैं तो एक बहुत बड़ा पहाड़ बन जाता है पाप का उस पाप के पहाड़ को ध्वस्त करने के लिए सत्संग सुनना बहुत आवस्सक है और संत बानी से सत्संग सुनोत आवस्सक है ये तुलसी दाश्ची महराज कह रहे है एक बड़ी प्रशिद्ध कथा है आप लोगों ने रामाइन के पढ़ी होगी तो प्रशंग भी खूब पढ़ा होगा सुनते भी रहते हैं कि दसरत जी महराज को यग से ही पुत्र मिले अच्छा दसरत जी को यग से पुत्र मिले लेकिन मैं एक बात कहता हूँ कि पुत्र तो सब को मिल जाते हैं पापियों को भी पुत्र मिलते हैं ऐसी बात ने बलकि पुर्ण करने वालों को तो कभी-कभी अफबाद ऐसा भी हो जाता कि वो कहते महराज इतने तीरतों में गए इतने यग किये लेकिन संतान पिर भी नहीं मिली ऐसा कह देते हैं लोग लेकिन सत्य तो यह है कि पुत्र की प्राप्ती करना अथ्वा संतान की प्राप्ती करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन तुम्हारी संतान में भगवदिये गुण आ जाएं क्यों भई जो भगवान में गुण है अगर वो गुण थोड़े बहुत तुम्हारी संतान में आ जाएं तो ये सबसे बड़ी उपलब्धी मानी जाएगी कि नहीं अरे संतान वंतान तो होती रहती है लेकिन संतान में सुन्दर संसकार आ जाएं सुन्दर गुण आ जाएं सुन्दर चरित्र आ जाएं ये किसकी कृपा से होगा ये यग भगवान के दर्सन करने से एवं यक के माध्यम से सत्संग सुन्ने से हमें ये संसकार प्राप्त हो सकते है इसलिए दसरत जीन